आज बनाऊंगी पोहा, आज क्या में चीरर पुलाव बनाबो, ये पोहा महाराश्ट्र में खाते हैं, मध्यप्रदेश में खाते हैं, महाराश्ट्र मध्यप्रदेशे पोहा जिनिष्टा खुब प्रोचली तो, अब ये अलग-अलग वराइटी के पोहे होते हैं, अलाधालाधा वरायटी कांदा पह, बटाटा पह और शुदु पह। मध्य प्रदेश शुदु पह खाए। अलग-अलग बराइटी जिमनी पियाजर पोहा थके आलूड पोहा नाहले एमनी पोहा मध्यप्रदेशें एमनी पोहाई खाए अमध्यप्रदेश में सिर्फ तेल में थोड़ा जीरा सर्सो का फोर्णी दे के उसमें कड़ीपता और और मिर्ची डाल के वो लोग खाते हैं तो मध्यप्रदेश का पोहा एकदम आसान है लेकिन वो बटाटे वड़े के साथ खाते हैं जहां तक मैंने देखा है मैं जब वहां गई थी तब मैंने ऐसा देखा ता मियों खाने जब हुन गये चिलाम तो को नहीं देखे चिलाम आज रख दिया था तो ये ऐसे थोड़ा फूल गया है अमी जॉल्टा एटाके धूई ए जॉल्टा पुरो बेल कोड़े एमनी कोड़े खानी खोने जने रेखे ची तो चिरेटा एकट्टू नरम नरम आर फूलेगा ची एक चिरेटा ने बो आलू केटे निये ची आर शिंगदा और कड़ी पत्ता और मिर्ची अभी तेल डालेंगे आप लोग में इसे बहुत लोग बनाते होंगे तेल डालने के बाद इसमें जीरा फोर्नी देंगे सरसो ज्यादा देना है जीरा फोर्टा काचा लोंग का काचा का फोर्नी दाना और बटाते तब इसके बाद देख हमने डाल दीए अगर कांदा डालना चाते हैं तो इसके पहले कांदा तोड़ा डाल दीए बटाते है तो आपनार दीए जी प्याज दिते चांद तो एवफ देए ऍटांवें आज देवो ना फखाल बला उठे पियाज के तो भाज हो लाजेना निक्षोमाई दिखेले बाना ले और तो पियाज भी ताम सवेरे सवेरे कांदा इतना पसंद नहीं है अगर शाम को बनाती शायद मैं इसमें कांदा डालती थी अब थोड़ी देर इसको पखने देएगे फुल स्पीड पे रखा है मैंने या तो मिडियम स्पीड फुल स्पीड है नाहल है मिडियम स्पीड है अखों दिये देवो नून अभी नमक दोंगी इसमें थोड़ा दिया और मैं पोहे पे अंदाज से दे दोंगी थोड़ा पोहे को पोहे पे भी नमक डाल दिया पोहे के उपड़ी मैंने थोड़ा शक्कर भी डाल दिया है चीरे टार उपड़े आमी एक नून ना रेक्टू चीनी दिये दिला चीनी ओप्शनल आपको चीनी देना है तो दीजिए चीनी ता दिल पीते इच्चे कोला दिबेन खान तो दिबेन नहाले ना दिलो चोड़े एटाके मिक्स कोले रिच्छी छे नूना चीनी ता दिला मटा मिशीर मिच्छी अब इसमे थोड़ा हल्वी डाल देंगे होजूत कुड़ो दिये दिलाम अलबली इसको ढल देंगे अब खानी खोने जनने डेके देखे देवो आलूटा शिद्धो वाज जनने बटाटा बोयल होने के देख्टन को दो-3 मिनिट के बाद खोल लेना है दो-3 मिनिट परे ढखना टा खुले अब इका क्यास्त्रा से जनने आलूट तल करी कड़ा है अब की बटाटे की भाजी बनाता ना वैसे ही हम इसको ऐसे स्प्रेड कर देते हैं दीडे-दीडे आज पर होने दीजी आलू गुलो शितो हैगा छे आलू पक गया है अब हम यह जो पोहें जो मिक्स करके रखे थे वो हम अभी इसमें डालें चिरेटा दिये दिना थोड़ा हाथों से हिलाएंगे हलके हाथों से हिलाएंगे अच्प्यास तेड़े से नेड़े दिए अभी इसके उपर थोड़ा पानी चिड़का दिए अब इस तरह से फुल स्पीड कर दीजिये और उसमें क्छाए पानी चिड़का के देना है अब हाथ से देना है चिड़का के बहुत ही तोड़ा पानी चिड़काना है फुलट स्पीड पे और फिर उसको WR 2-3 मिनित के लिए धकना है एक टूपानी जॉल चिड़के दिए आज फुल रहेगा, फुल स्पीड पे हमने रखा है, अब थोड़ी दिर के बाद हम ढखकन खोल देंगे, बोटन मिनित के बाद देखिए, ओहा रेडी है, चिदर पुलावटा रेडी होएगा छे, इबारे हम रहेटा नामने नगे, अब इसको हम उतार लेंगे, बोल में, देखिए, पुहा रेडी होगिया है, रेडी होएगा छे पुहाटा, गार्निशिंग के लिए मैं थोड़ा धनिया पत्ता उसमें डालूंगी, धनिया पत्ता कुछ यह, हम यह और पुड़े दिये ची, गार्निशिंग कर अर्जन ने, यह रोपुड़े दिये दिवो, थोड़ा मिर्ची भी मैंने रखी हुई थी, वो भी थोड़ा डाल दिया उस पे, लॉंका दिचे आर लेपू, लेपू दे दिया है, यह बन गया है, पुहा, बें आप भी बना के खाईए बांगा लीरा, कोड़े खान, कुप भालो लगे खेते, लेकिन एक चीज याद रखना है, बहुत कम तेल भी नहीं डाला है, बहुत जादा भी नहीं, कम तेल डालेंगे, तो गले में अटक जाएगा, एक दौं कॉम तेलो डालेंना, अबर बेशी तेलो नोए, तो तेल टाइक टू शाम दिये देबें, ना हले गॉला याटकाए, निश्चर कोड़े खान, पोहा, बाई